Hello everyone, my name is Anuj Kumar. Welcome to my YouTube channel Instructor Anujgymnast Physical Education and Sports. आज का मेरा टॉपिक है भारत रत्न, जिसको बोलते हैं इंडियन सिविल अवार्ड। आपके entrance exam में कई सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि सी वी रमन को कब भारत रत्न मिला, सर राधाकृष्ण को कब मिला, राजगोपालचारी को कब मिला, बी सी राय को कब मिला। तो मैं इस वीडियो में सबसे पहले वो डिस्कस करने वाला हूँ 1954 में वो कौन से शख्स थे जिनको भारत रत्न मिला था एक साथ। यहाँ से क्वेश्चन आपके entrance exam में कई बार पूछे गए हैं और स्टूडेंट एक क्वेश्चन को लेके परेशान रहते हैं। चलते हैं और डिस्कस करते हैं कि आपके entrance exam में किस किस टाइप से क्वेश्चन बनते हैं और आने वाले हैं। भारत रत्न पर हम बात करते हैं तो पहला क्वेश्चन बनता है, भारत का सबसे सर्वोच्च या सबसे बड़ा पुरस्कार या बिग अवार्ड कौन सा है, तो वो है भारत रत्न। ये आपके entrance exam में क्वेश्चन पूछा जाता है, कॉमन क्वेश्चन है, बार बार पूछा जाता है। एक पीपल के पत्ते पर सूर्य की प्लेटिनम छवि संग देवनागरी लिपि में खुदा हुआ होता है। ये क्वेश्चन पूछा गया है आपके एग्जाम में, सूर्य की प्लेटिनम। नेक्स्ट क्वेश्चन बनता है कि जो भारत रत्न जो अवार्ड होता है वो एक पीपल के पत्ते के आकार का होता है, उसके जस्ट पीछे लिखा रहता है सत्यमेव जयते। ये भी क्वेश्चन पूछा गया है, सत्यमेव जयते, ये भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में आया हुआ है। अब चलते हैं, अब डिस्कस करते हैं वो कौन से शख्स हैं जिनको 1954 में भारत रत्न मिला था। सबसे पहले हम डिस्कस करते हैं 1954 सी राजगोपालचारी। सी राजगोपालचारी, इनका जन्म दक्षिण भारत के सलेम जिले में थोरापल्ली नामक गांव में हुआ था। यह भी क्वेश्चन पूछा गया कि सी राजगोपालचारी जो हैं कहाँ के रहने वाले हैं? दक्षिण भारत के। दक्षिण भारत में थोरापल्ली नामक गांव के रहने वाले हैं। इनको राजा जी के नाम से भी जानते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा जाएगा, यह जो है वकील थे, लेखक थे, राजनीतिक और दार्शनिक थे। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके एग्जाम में बनने वाला है। स्वतंत्र भारत के द्वितीय गवर्नर जनरल रह चुके हैं और प्रथम भारतीय गवर्नर रह चुके हैं। यह क्वेश्चन आपके एग्जाम में बार पूछा जाता है कि स्वतंत्र भारत का प्रथम भारतीय गवर्नर जनरल कौन था, तो श्री राजगोपालचारी।
जिसको हम बोलते हैं चक्रवर्ती राजगोपालचारी। तो ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में एक बार नहीं कई बार पूछा जाता है कि भारत का प्रथम भारतीय गवर्नर जनरल कौन है, तो वो है चक्रवर्ती राजगोपालचारी। यह मद्रास के मुख्यमंत्री भी रह चुके हैं। वे दक्षिण भारत के कांग्रेस के प्रमुख नेता थे, किंतु बाद में वे कांग्रेस के प्रमुख विरोधी बन गए और इन्होंने स्वतंत्र पार्टी की स्थापना की थी। यह भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में आया हुआ है कि स्वतंत्र पार्टी की जो है स्थापना किसने करी, चक्रवर्ती राजगोपालचारी। उन्होंने दक्षिण भारत में हिंदी के प्रचार प्रसार के लिए बहुत कार्य किया, बहुत योगदान दिया। ये आपके एग्जाम में दो चार जो क्वेश्चन मैंने डिस्कस करे हैं ये आपके एग्जाम में आने वाले हैं और आते रहते हैं। नेक्स्ट 1954 में और किसको मिला था, ये है सर्वपल्ली राधाकृष्ण। 1954 सर्वपल्ली राधाकृष्ण का जन्म दक्षिण भारत के तिरुत्तनी स्थान पर हुआ था। चेन्नई से लगभग चौंसठ किलोमीटर की दूरी पर है। भारत के प्रथम उपराष्ट्रपति, आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है कि भारत के प्रथम उपराष्ट्रपति Sarvepalli Radhakrishnan. Very very important question, यह क्वेश्चन आपके एग्जाम में आया है और आता रहता है। द्वितीय राष्ट्रपति रहे हैं, यह भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में हुआ, भारत का द्वितीय राष्ट्रपति। नेक्स्ट क्वेश्चन, वे भारतीय संस्कृति के संवाहक, प्रख्यात शिक्षाविद, महान दार्शनिक और एक आस्थावान हिंदू प्रचारक थे। उनके इन्हीं गुणों के कारण सन उन्नीस सौ चौवन में 1954 में इनको भारत रत्न से नवाजा गया, सम्मानित किया गया। तो आपके एग्जाम में ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि शिक्षक दिवस कब मनाया जाता है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, लोग इसको भूल जाते हैं, कुछ लोग याद रखते हैं, वो 5 सितंबर, ये भी आपको याद करना है। इसमें जो है 3 से 4 क्वेश्चन जो है सेलेक्टेड हैं, वो आपको याद करने हैं। नेक्स्ट 1954 में और किसको भारत रत्न मिला था, ये बहुत महत्वपूर्ण है, very very important question. Chandrasekhar Venkata Raman, जिसको हम बोलते हैं शॉर्ट में सी वी रमन, आप सब लोगों को याद आ गया होगा सी वी रमन। चंद्रशेखर वेंकट रमन का जन्म तमिलनाडु के तिरुचिरापल्ली नामक स्थान पर हुआ था। इनको जो मिला था भारत रत्न, ये फिजिक्स में मिला था, ये भी आपको याद रखना है, फिजिक्स में मिला था। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा जाता है कि सबसे पहले फिजिक्स में भारत रत्न किसको मिला था, सी वी रमन। ये आपको भूलना नहीं है, ये आपके एग्जाम में बार बार पूछा जाता है। और इन्होंने किस चीज़ पर खोज करी थी, प्रकाश के प्रकीर्ण। ये जो है क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा गया है। प्रकाश के प्रकीर्ण पर इन्होंने खोज करी थी और उन्हीं के लिए इनको भारत रत्न मिला था। अब हम बात करते हैं नोबेल पुरस्कार जो दिया गया था इनको, तो किस टॉपिक था इनका या कौन से टॉपिक पर इन्होंने रिसर्च करी, तो वो था प्रकाश के प्रकीर्णन। ये आपको किसी प्रकार से क्वेश्चन को घुमा के दे सकता है। उनका आविष्कार उनके ही नाम पर रमन प्रभाव पर किया गया था। ये भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में आ चुका है। क्वेश्चन नंबर आपके एग्जाम बनता है, उन्हें भारत सरकार द्वारा उन्नीस चौवन की उपाधि से विभूषित किया गया था। एक और क्वेश्चन बनता है, लेनिन शांति पुरस्कार से किसको सम्मानित किया गया था? सी वी रमन। ये सारे क्वेश्चन जो हैं आपके entrance exam में आए हुए हैं। तो मेरी जितने भी वीडियो को जितने खिलाड़ी देख रहे हैं, मैं सबसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि वो इस वीडियो को ध्यानपूर्वक देखें और क्वेश्चन को नोट डाउन करें। Thank you.